नमस्क्त कवार दोस्तों आप शुवी का बहुत बहुत शुवागत है। बैल आइकन को प्रेश कर लें यह आपकी राशी के ऑफिसियल चैनल है तो इन्हें सब्सक्राइब चरूर करें तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं दोस्तों यदि आप यह समझते हैं कि फीट पेचे किसी की बुराई करने से लोग तुम्हें भला मान लेंगे तो इसका मतलब है कि तुम्हें लोगों का मिजाज शमझ नहीं आया दोस्तों जब तक हम ़ोगों के लिए कुछ करते हैं वह कुछ नहीं कहते पर जब हमेशा नो करते हैं तो कहते हैं कि आप तो बदल गए यू तो गलत नहीं होते अंदाज चेहरे के लेकिन लोग में TH Кu वो हजाल में फसकर खुद को बदबातो कर लेते हैं पर आलोचना सुनकर खुद को शमालना भूल जाते हैं कोई कहता है जो तेरा है वो मेरा है लेकिंग हकीकत में नो कुछ कुछ तेरा है नो कुछ मेरा है यह दुनिया एक रहन बशेरा है दोस्तों नो कर फिक्र की जमाना क्या सोचेगा जमाने को अपनी ही फिक्र से फुर्चत नहीं है लोग याद नहीं रखते कि आपने क्या कहा पर लोग याद रखते हैं कि आपने उन्हें केसा अनुभव कराया तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राजशीफल की देनी राजशीफल दोस्तों यश्मे संतु जनक समय चल रहा है जल्दबाजी के बजाए शांती पूर्ण तरीके से आपको काम निप्लाने का प्रयाश करना चाहिए तथा दोस्तों अपनी कारश्मता और योगता पर विश्वास रखना चाहिए यह आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों कुछ राजनितिक लोगों से मेल जोल या फिर मुलाकात बैतरे शाबित आपके लिए होंगे यश्मे आपके उनसे जो एक कुछ सिखने को आपको मिलेगा जो कि आपके भष्ष के लिए बहुत ही महत पूर्ण शामित होंगे इसको प्राश्मे शावधानी कुले करकर बात करें तो दोस्तों यश्मे ध्यान रखें कि अधिक सोच बिजार करने में कुछ परिणाम आपके हाथ से निकल सकते हैं शौभाव में यश्मे घमंड और अतियात मिश्वाद जिसी नकार्वक पसितियां ना आने दें दोस्तों यश्मे सेविंग में भी आपकी कमे रहेगी इसको प्राश्मे यश्मे आपके लिए जूसे में होगी यदि आप नई प्रॉप्टी या फिर घर खर दिना चाहते हैं तो दोस्तों उसके लिए पेशा जोड़ना शुरू करना होगा आपके दोवराद दी गई लोन की अरजी यश्मे न कारा जा सकता है लेकिन दोस्तों पेशे से जुड़ी मदद आपको परिवार के मित्रों से प्रात हो शकती है दोस्तों पेशे से जुड़ी चिंता पढ़ने की वज़शी आप जो किसी भी काम पर पूरा ध्यान श्मे नहीं लगा पाएंगे इश्क परान दोस्तों यह आपके लिए जम्योंगे आपके दिंचरिया के लिए जम्योंगे दोस्तों घर को सुवविस्तित रखने में आपकी विस्स रोजी रहेगी पिछले कुश में से चल रही परिशानिया आपके शकारत्मक दिश्टिकौन और संतुली सोच से काफी हद तक सुला जाएंगे साथी दोस्तों ठकान की दिंचरिया से शुकौन पाने के लिए किसी एकांत या फिर धार्मिक अस्तल पर कुश समय वहिदित करें ये आपके लिए बैतर होगे इसको पराद दोस्तों ये शमी आपके लिए समय होगे किसी मित्र या फिर सिदार की कलत सला के लिए परिशानी का कारण बनेंगी बैतर है कि दोस्तों अपने निदले को ही शरुप परे रखें और दोस्तों अपने गुशे और अहम जैसी नकात्मक कम्यों में शुधार लाने के लिए आपका जो समय होगा अत्य उत्तम समय होगा यह आपके लिए बैतर होंगे इसको पराद दोस्तों ये शमी आपके लिए समय होगे अपने लक्ष के प्रती धीरे धीरे बढ़ रहे हैं दोस्तों अपनी भावनों को कावों में करना भी आपके लिए यह समय असान रहेगा अधिकतर शमय आप अपने विचारों में खोई रहेंगे और इनके वज़ेशे आप जो किसी जटिल प्रशन का भी उत्तर प्राप्त कर सकती हैं दोस्तों दूसरों के प्रती भी रखी आप प्रदियां ला रहा है इसको प्राप्तों यश्मी रशनात्मक तथा मन मुताबित गतिद्यों में भी आप वैस्त रहेंगे इसको प्राप्ती दोस्तों यश्मी ग्रह हिस्तितिक कूछ ऐसी है कि दूसरों की शलाप पर काम करने के अपिक्चा स्वेंग पर भरशा रखें दिंच्रिया को वैस्तित रखना आपके लिए अतियाऊश्य होगा कभी कभी गुशे आ फिर वानी में कटूता की वज़शे बनते कारी भी बिगड़ सकते हैं इस बात का भी ध्यान दे और अपने वानी पर स्वें रखकर ही कालियों को शुरू करें इसके बात दोस्तों य अब आर दो दे शुरू की बातों में आकर वक्तिगत जीवन के लिए अपना स्वुन को वहतीद कना चाहिए यासे में आपको कोई रुका हुआ या फिर उदार दिया हुआ पेशा आपको वापस मिल सकता है इसके सम्होना बन रही है परेंदू दोस्तों यासे में ध्यान रखिए कि पेशे आने के साथ साथ खर्चे भी रहेंगे दोस्तों यश्मे लपरवाई में आकर किशे भी नियम का उलंगन ना करें अने था कानूनी पचले में भी आप फंच रखते हैं इसको प्राइब दोस्तों यश्मे अभी वक्त आपके पक्ष में ही रहेगा करेबी वक्ति दोवरा आनन्द आपको प्राप्त होगा परिवार और मित्रों में जो है आपका प्रवाव बना रहेगा दोस्तों आपके वक्तिकर दिंचरिया से जुड़ी हर बातों में आपको प्रगती प्राप्त होगी दोस्तों यश में मन अनन्दित रहने के वज़े से छोटी बातों का भी आप फूरा लूप्त यश में उठा पाएंगे इसको प्राम दोस्तों यश्में अगर आपकी केरियर को लेकर बात करें तो दोस्तों वहिपारियों को प्रगती प्राप्त होंगी और नए वहिपार की वजना भी यश्में बन सकती है इसको ब्राम दोस्तों याश्व में कारिशत में कुछ भरोशे मंद पार्टीों से आपको नई प्रशाव दी मिलेंगे दोस्तों याश्व में लावधाय की स्थियां आपके लिए रहने वाली है पार्टनर्शिप सम्मंदी वाविशाय में बहुत धहरी और सहीम रखने की जरत होंगी क्योंकि दोस्तों यह जो समय है अकारण मदभेद होने की आशन का बन रही है इसको प्राण दोस्तों यह समय आपके वाविशाय के लिए समय होंगे आपके केरियर के लिए जो समय होंगे दोस्तों वाविशाय के छेतर में मेनेजमेंट तथा करमचारियों के बीच तालविक बना कर रखें दोस्तों यह जो आपके लिए समय होंगे उनकी लापरवाई के वज़े से दिक्कतें आशकती है दोस्तों यह शमय अपने बहुशोमंदी किसी भी योजना को अस्तगीत रखकर वर्तमान गत्युदियों पर ये अपना ध्यान को जो है केंदरिद रखें ये भी आपके लिए बैतर होंगे दोस्तों जल्दी ही शमय की चाल आपके लिए अनुकुल होंगे नोकरी में भी किसी परकार की यह शमय यात्रा संभव होंगी इसको पराण दोस्तों यह शमय आपके केरियर के लिए जो समय होंगे दोस्तों इनकम के शन्षाद्रों में भी कुछ कमी रह शक्ती है प्रन्तों दोसों जल्दी ही प्रिस्तियां आपके पक्ष में होंगी इसलिए दोसों अपने कारियों के प्रती दियान को केंद्रित रखें नुकरी पेशालों को यह समय ओपिश में समाज बिठाने की में जो है कुछ दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है लेकिन आप इसमें काम्याब रहेंगे इसको प्रांद दोस्तों यह समय अगर आपकी लव लाइप के लिए कर बात करें तो दोस्तों यह समय आपके मुश्किल समय में जिवन साती का स्योग आपके लिए संजीवनी का कारिक करेगा दोस्तों सिर्फ अपने गुष्य वह फिर आवश में आवश पर कंट्रोल करने की कोशिज करें यह आपके लव लाइप के लिए इसमें बहतर होंगे इसको प्राद दोस्तों यह में आपके लव लाइप के लिए जिवन के लिए जो समय होंगे दोस्तों पारिवारिक वातारों यश्मे शकार्तमक बना रहेगा प्रहंतु प्रेम शम्मंदों में कभी-कभी आत्म विश्वास या फिर और विश्वास जिसी इस्तिती उत्पन हो शकती है इनसे आप बचने की कोशिश करें यश्मे आपके लव-लाइब के लिए शम्मे होंगे पति-पत्नी के शम्मंद यश्मे उत्तम रहेंगे प्रेम शम्मंद पार्दिश्टा बना कर रखें क्योंकि दोस्तों अलगाव की इस्तिती भी यश्मे उत्पन हो शकती है इसको प्लान दोस्तों यह Destiny में आपके लव लाइब के लिए जो समय होगे आपके पारिवरिक जोवन के लिए जो भी यह समय होंगे दोस्तों पती पत्नी के शमाद यह sìकर ठीक रहेंगे प्रांतू घर में कुछ ना कुछ परिछनिय नहीं रह सकती है दोस्तों परिशान ना से हार्मन समंदी दिकतें आशकती है योगा और मेडिरेशन पर आपको ध्यान देना यास में उचित रहेगा इसको प्राहन दोस्तों यह में आपके स्वास्त के लिए जो समय होंगे दोस्तों कारे चमता और उर्जा में कुछ कमी भी आपको महसुष कर सकते हैं योगा और करेंदी ली उचित इलाजीश का होगा तो दोस्तों इन पर जरूर्ण दें इसको परादूसर इसमें आपके स्वास्त क्लिशराओं दोस्तों पासर पढ़नाली कमजोर रहेगी क्यों तो समय आपको पर तनाव रहे शकता है का सुपा चे भोजन ही लें यह आपके पासर आट